नमस्कार दोस्तों, आज चर्चा करेंगे हम इंडिया के मैप के बारे में, मैप of India के बारे में। देखते हैं इस आ, पिक्चर के माध्यम से जो मैप of India है, जैसा कि आप देख रहे हैं कि ये जो है मैप of India है और भारत का जो मैप है वो चतुष्कोणीय है, उस पर चर्चा करेंगे। देखिए हम चर्चा करते हैं इस मैप के बारे में। आपको जैसा दिख रहा होगा कि ये मैप जो है वो इसमें नेशनल कैपिटल के बारे में जो है बताया गया है, स्टेट और यूनियन टेरिटरी के बारे में बताया गया और इसके जो नाइबरिंग कंट्रीज़ हैं उसके बारे में भी हम बात करने जा रहे हैं। तो दोस्तों आपको मैं बता दूं कि जो इसके नाइबरिंग कंट्रीज़ हैं, जो भी इसके पड़ोसी देश हैं, उसके बारे में चर्चा करते हैं। जैसा कि आपको यहाँ पर दिख रहा होगा कि ये चाइना है, ये वाला जो पार्ट है जिस पर हम आ, ये अपना पॉइंट ले जा रहे हैं, ये पॉइंट कर रहे हैं, ये चाइना है। इसके बाद आप देख रहे हैं कि इसके ऊपर ये तजाकिस्तान है, जो अब जम्मू कश्मीर जो है वो बढ़ चुका है, लद्दाख और जम्मू कश्मीर में बढ़ चुका है। और देख चुके देख रहे हैं आपकी तजाकिस्तान है यहाँ पर इसका पड़ोसी देश, उसके बाद अफ़गानिस्तान है, पाकिस्तान है जैसा कि आप देख रहे हैं, और ये इस्लामाबाद है जो कि पाकिस्तान का राजधानी जो है इस्लामाबाद है। और यहाँ पर अफ़गानिस्तान का राजधानी काबुल आप देख रहे हैं, और ये तजाकिस्तान है, उज्बेकिस्तान है, तुर्क तुर्कमेनिस्तान है। यहाँ पर चाइना आप देख रहे हैं, ये नेपाल है आपका, ये आपका सिक्किम है, और यहाँ पर आपका दिख दिख रहा होगा कि ये आपका म्यांमार है। म्यांमार यहाँ पर आप देख रहे होंगे कि तमिलनाडु के नीचे में आपको श्रीलंका दिख रहा होगा, और ये आपका लक्षद्वीप है। यहाँ पर पांडिचेरी आपको दिख रहा है, पांडिचेरी, यहाँ पर भी पांडिचेरी का कुछ पार्ट है। यहाँ पर भी केरल वाले पार्ट में थोड़ा सा पंजी पांडिचेरी का थोड़ा सा पार्ट है। उसके बाद आप तमिलनाडु में थोड़ा सा पार्ट है, थोड़ा सा पार्ट आपको तमिलनाडु में यहाँ पर है। और यहाँ पर राजधानी जो चेन्नई है तमिलनाडु का, वो आपको दिख रहा है। केरल है यहाँ पर, श्रीलंका आपको श्रीलंका की राजधानी कोलंबो दिख रहा होगा। ये अरबियन सी है और ये आपका बे ऑफ बंगाल है। जैसा कि आप देखते हैं कि नॉर्थ में जो है आपका ऊपर वाला जो है वो नॉर्थ वाला एरिया है, जिसे जम्मू कश्मीर वाला एरिया है, और नीचे इसके ठीक नीचे हम जब आते हैं तो साउथ वाला एरिया, जिसको हम तमिलनाडु बोलते हैं। ये साउथ ईस्ट पार्ट हो गया इंडिया का, और ये नॉर्थ ईस्ट पार्ट हो गया जम्मू जम्मू कश्मीर। और इधर आपको दिख रहा होगा ये जो अरुणाचल प्रदेश है ईस्टर्न मोस्ट पार्ट है, और ये आपका दिख रहा होगा गुजरात का जो है इस वेस्टर्न मोस्ट पार्ट है। तो जैसा कि आप देख रहे हैं कि राजस्थान यहाँ पर है, यहाँ पर गुजरात है, बीच में मध्य प्रदेश है जिसे भारत का हृदय के रूप में भी जाना जाता है। जैसा कि आप देख रहे हैं कि नेपाल से सटा हुआ जो राज्य है वो है उत्तरा उत्तराखंड, जिसे उत्तरांचल कहा जाता था पहले, उत्तराखंड है। और उसके बाद आपको दिख रहा है उत्तर प्रदेश हो गया, उसके बाद हो गया बिहार हो गया, और उसके बाद आप देख रहे हैं यहाँ पर सिक्किम भी जो है आ, नेपाल से लगा हुआ है। तो जैसा कि आप देख रहे हैं ये मैप है, बहुत ही सुंदर सा मैप है। इसके बारे में और विस्तृत जानकारी हम चर्चा करेंगे। तत्काल हम इसके बारे में हमने बताया कि भारत जो है एक डेमोक्रेट कंट्री है और ये चतुष्कोणीय है। और इसके देख रहे हैं आप कि इसके ईस्ट में आप देख रहे हैं म्यांमार है और इसके वेस्ट में पाकिस्तान है और इधर जो आपको दिख रहा होगा ये आपका चाइना है और इधर वाले पार्ट में जो है आपका क्या है, श्रीलंका है। इधर आपका इंडियन ओशियन है, यहाँ पर अंडमान निकोबार आइसलैंड्स हैं और बे ऑफ बंगाल इधर है और इधर आपका अरेबियन सी है। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा ज़रूर कमेंट करें, लाइक करें। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम। फिर मिलते हैं अगले एपिसोड।